नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, आप देख रहे हैं Public Asia News चैनल। इसी के साथ अब वक्त है uttarakhand की बड़ी खबरों का। पहली खबर की ओर चलते बता दें, हिमालय पर ग्लोबल वार्मिंग का खतरा मंडरा रहा है। वैज्ञानिकों की माने तो ग्लोबल वार्मिंग के कारण हिमालय के ग्लेशियर दुनिया के अन्य ग्लेशियर की तुलना में तेजी से पिघलकर अपना क्षेत्रफल और द्रव्यमान खो रहे हैं। यदि ऐसी ही हालत रही तो 21वीं सदी के अंत तक हिमालय के ग्लेशियर 60 फीसदी तक कम हो जाएंगे। यह रिपोर्ट एचएनबी गढ़वाल केंद्रीय विवि श्रीनगर के भूविज्ञान विभाग के साथ ही कई राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के अध्ययन में सामने आई है। आपको बता दें, इस शोध को लंदन के जर्नल ऑफ ग्लेशियोलॉजी में प्रकाशित किया गया है। दरअसल भू विशेषज्ञों ने मध्य हिमालय के ऊपरी अलकनंदा बेसिक घाटी में भू सर्वेक्षण द्वारा सतोपंथ व भागीरथ खरक ग्लेशियर के साथ एक सौ अट्ठानवे ग्लेशियर पर गहनता से अध्ययन किया है। दूसरी खबर की ओर चलते बता दें, uttarakhand को पहली महिला मुख्य सचिव मिल गई है। 1988 बैच की आईएएस अधिकारी और अपर मुख्य सचिव राधा रतूड़ी राज्य की नई मुख्य सचिव होंगी। वह मुख्य सचिव डॉक्टर एस एस संधू का स्थान लेंगी। बता दें कि मुख्य सचिव संधू का कार्यकाल बुधवार 31 जनवरी को समाप्त हो रहा है। तीसरी खबर की ओर चलते बता दें, हरिद्वार में पुलिस ने अश्लीलता करते हुए एक महिला और तीन पुरुष को गिरफ्तार किया है। सड़क पुल क्षेत्र में सड़क किनारे कार में रंगरलियां मना रहे एक महिला व तीन पुरुषों को पुलिस ने रंगे हाथों पकड़ लिया है। ग्रामीणों ने कार में अश्लीलता करते हुए लोगों ने देखा तो पुलिस को इसकी सूचना दी, जिसके बाद पुलिस ने इस पर कार्रवाई की है। चौथी खबर की ओर चलते बता दें, uttarakhand में राष्ट्रीय स्वयं सुरक्षा अभियान संस्था की ओर से भारतीय वीर जवानों के सम्मान में कृषि महाविद्यालय के डॉक्टर बीवी सिंह सभागार में काव्य महोत्सव चल रहा था। 76 वर्षीय कवि सुभाष चतुर्वेदी ने मंच पर कविता पाठ करना शुरू किया। अचानक कविता सुनाते सुनाते कवि मंच पर गिर गए। लोगों ने उन्हें अस्पताल पहुंचाया, जहां उन्हें मृत घोषित कर दिया गया। सोमवार को गमगीन माहौली में मथुरा में उनका अंतिम संस्कार हुआ। और आखिरी खबर की ओर चलते बता दें, uttarakhand में मौसम का अजीबो गरीब हाल देखने को मिल रहा है। दून में रविवार को आंशिक बादल मंडराते रहे, लेकिन सोमवार को आसमान साफ हो गया। मौसम विभाग की ओर से आज आंशिक बादल छाए और कहीं-कहीं हल्की बूंदाबांदी के आसार जताए गए हैं। पर्वतीय क्षेत्रों में कहीं-कहीं वर्षा बर्फबारी हो सकती है। इसके साथ ही ठंड का प्रकोप और बढ़ सकता है। ऐसे ही uttarakhand की तमाम जानकारी के लिए जुड़े रहे Public Asia News से। नमस्कार।